घर घर का श्रृंगार, प्रेम सनातन।
नैमिषारण्य में विद्यमान है एक ऐसा वृक्ष जिसमें साक्षात हनुमान जी प्रकट हुए। इतना नहीं, उसी वृक्ष से पहले हनुमान जी प्रकट हुए और फिर हनुमान जी उसी वृक्ष की खोह में समा भी गए। दुनिया के सबसे बड़ा आश्चर्य और हनुमान जी का सबसे बड़ा कौतूहलपूर्ण स्थान हम आपको लिए चलते हैं नैमिषारण्य के अयोध्या, जहां दिखाएंगे आपको वो वृक्ष जहां साक्षात हनुमान जी का वास रहता है।
नैमिषारण्य के घनघोर जंगल में आज भी साक्षात विराजमान है महाबली हनुमान। अति प्राचीन वट वृक्ष में दर्शन देकर फिर उसी वट वृक्ष में समा गए महाबली हनुमान। इसी वृक्ष के पास भगवान श्री राम रुके थे जब वो नैमिषारण्य में अश्वमेध यज्ञ करने आए थे और तब इसी वट वृक्ष के पास रहे थे हनुमान। आज भी उसी वृक्ष की खोह में होते हैं हनुमान जी के दर्शन और उसी वट वृक्ष के पास तपस्या कर रहे हैं राजस्थान के एक योगी।
हम जिस समय नैमिषारण्य की यात्रा पर थे और शोध कर रहे थे नैमिषारण्य के कुछ विचित्र स्थानों की, और उसी समय हमें मालूम हुआ कि अयोध्या के पास एक ऐसा स्थान है जहां साक्षात हनुमान जी का वास रहता है। अब मेरे लिए ये जानना आवश्यक था कि आखिर हनुमान जी का साक्षात वास का मतलब क्या है, और हमने हमारा रुख और हमारी गाड़ी चल पड़ी नैमिषारण्य की अयोध्या की तरफ।
तपोभूमि नैमिषारण्य की ये है अयोध्या, अति प्राचीन अयोध्या। कहते हैं कि लंका पर विजय प्राप्त करने के बाद प्रभु श्री राम अश्वमेध यज्ञ करने के लिए नैमिषारण्य में इसी स्थान पर आए थे। इसी स्थान पर प्रभु श्री राम का शिविर लगा था और यहीं वो पूरे अश्वमेध यज्ञ के दरमियान मौजूद रहे। भगवान श्री राम की स्मृति में यहाँ अयोध्या का निर्माण किया गया, भव्य मंदिर बनाए गए।
इसी जगह पर यह हनुमान जी का एक भव्य मंदिर है। इसमें हनुमान जी के साथ साथ अन्य कौन देवी देवता हैं कुछ भी ज्ञात नहीं हो पाता है, क्योंकि सारी मूर्तियां अत्यंत प्राचीन है और उन सारी मूर्तियों को रंग दिया गया है। देवाधिदेव महादेव के साथ भगवान राम, जानकी और सीता का भी मंदिर बना हुआ है। यह अद्भुत और निराला मंदिर है। यहाँ यह मूर्ति काम कामेश्वरी की बताई जाती है और ये है वह स्थान जहाँ एक विशाल वृक्ष है, वट वृक्ष। कहते हैं हनुमान जी इसी स्थान पर भगवान श्री राम की सुरक्षा के लिए रुके थे और यह भी दावा किया जाता है यह वट वृक्ष उसी समय का है जब हनुमान जी यहाँ रुके हुए थे।
जो आप ये देख रहे हैं वटवृक्ष, इसके नीचे हनुमान जी की मूर्ति थी। वो बरगद के नीचे, अष्टवक्र बरगद के नीचे वो धीरे धीरे आलोपित हो गई है। और यहाँ पे दर्शनार्थी बराबर सनातन से चले आ रहे हैं और बराबर चल रहे हैं और आते हैं और दर्शन करके चले जाते हैं। यहीं पे मौनी बाबा तपस्या भी कर रहे हैं।
हालांकि यह वट वृक्ष गोमती नदी में पूरी तरह समा चुका था। चारों तरफ इस वट वृक्ष के पानी रहता था और दूर दराज से जल में प्रवाहित की गई लाशें इसी वट वृक्ष में आकर अटक जाती थीं। यह स्थान घनघोर जंगल के दरमियान था, इसलिए इस स्थान पर कोई नहीं आता था। लेकिन समय के साथ धीरे धीरे गोमती मैया ने अपना रुख बदलना शुरू किया और गोमती की जब जलधारा ने इस वट वृक्ष को अपनी धार से मुक्त किया तो धीरे धीरे यह स्थान अलग निकल आया। कहते हैं वट वृक्ष एक बार फिर अलग हुआ और गोमती इससे थोड़ा सा दूर बहने लगी। जब लोग यहाँ आए और इस वृक्ष को देखा, क्योंकि मालूम था कि यहीं पर हनुमान जी इसी वृक्ष के नीचे रहे थे, यह वृक्ष हजारों वर्ष प्राचीन है, तो एक दिन अचानक लोगों ने देखा उसी वट वृक्ष के बाहर एक मूर्ति जो आधी वृक्ष के अंदर और आधी बाहर है निकली हुई थी। फिर क्या था, कोहराम मचा और लोग उस स्थान पर पहुंचने लगे। धीरे धीरे वो पूरी मूर्ति जो लगभग साढ़े तीन से चार फीट की बताई जाती है उस वट वृक्ष के बाहर आ गई। ये वो स्थान है। इसी स्थान, इसी जगह से मूर्ति पहले बाहर निकली और जब भीड़ बढ़ने लगी तो धीरे धीरे वो मूर्ति इसी वट वृक्ष के अंदर दोबारा समा गई। ये छोटा सा स्थान है, होल है। इसी से बाहर हनुमान जी आए थे और इसी से एक बार फिर अंदर चले गए।
हमने कैमरे को जूम करके बहुत कोशिश की कैमरे के लेंस को इसी छिद्र में डालकर देखने की। मुझे अंदर एक लाल पत्थर की मूर्ति नजर आई। उस वह मूर्ति हनुमान जी की थी। हालांकि पूरी और साफ मूर्ति तो नहीं आई, लेकिन ऐसा लगा कि जैसे इस वृक्ष के अंदर कोई एक मूर्ति रखी है। फिर हमने बड़ी सूक्ष्मता से उस वृक्ष का चारों तरफ गहन निरीक्षण किया। हम ये जानना चाहते थे, ऐसा तो नहीं कि लोगों ने इस वृक्ष के अंदर मूर्ति को रख दिया हो या छुपा दिया हो, लेकिन चारों तरफ से गहनता से देखने के बाद भी हमें ऐसा कोई स्थान नहीं मिला जिससे यह ज्ञात हो सकता कि यह मूर्ति इस वृक्ष के अंदर किसी प्रकार से रखी गई है। मूर्ति जाने का यानी कि चार फीट की मूर्ति वृक्ष के अंदर चली जाए ऐसा संभव नहीं था। काफी गूढ़ता से हमने उस स्थान का अवलोकन किया। स्थानीय लोग और मंदिर के सेवादारों ने बताया कि वो मूर्ति अपने आप इस वट वृक्ष से बाहर आई थी और फिर अपने आप वो मूर्ति इस वट वृक्ष के अंदर चली गई। मंदिर पे मौजूद लोगों ने यह दावा किया कि भगवान श्री राम जब अश्वमेध यज्ञ करने के लिए नैमिषारण्य आए थे तो इसी स्थान पर उनका शिविर लगा था जहां अयोध्या का निर्माण किया गया और यह जो वट वृक्ष है इसी वृक्ष के नीचे हनुमान जी ने अपना आसन लगाया था और वो निरंतर यहीं रहे थे। आज भी लोगों का यह दावा है कि इस वट वृक्ष पर आकर अगर आप हनुमान जी के नाम पर सिर्फ दो अगरबत्ती जला देते हैं और इस वट वृक्ष की एक परिक्रमा कर लेते हैं तो आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। हालांकि बहुत कम लोग अब इस स्थान पर पहुंच पाते हैं क्योंकि यह स्थान बेहद बियावान जंगल के अंदर है और अयोध्या से होता हुआ गोमती नदी के बिल्कुल तट के ऊपर यह वट वृक्ष मौजूद है।
नैमिषारण्य में अयोध्या नगरी में राजस्थान से आए संत साधु तपस्या कर रहे हैं। ये सदके नैमिषारण्य है। यहाँ पे जब तब यज्ञ कर सौ गुना फल मिलता है।
हमारी टीम जिस समय मौके पर पहुंची उसी समय इस वट वृक्ष के बाहर एक संत तपस्यारत थे। वे लंबे समय से इसी वट वृक्ष के पास तपस्या कर रहे हैं।
आदि गंगा गोमती के किनारे सरजू की धारा के समीप, अयोध्या के समीप, वटवृक्ष के समीप राजस्थान से आए हुए संत यहाँ पे तपस्या कर रहे हैं। हाँ, परम संत मौनी बाबा के नाम से प्रसिद्ध हैं। दो संत यहाँ पे तपस्या कर रहे हैं। चारों तरफ जंगल घनघोर है और आदि गंगा गोमती यहीं पे बह रही है। सरयू की धारा भी यहीं से प्रभावित हो रही है और घनघोर जंगल यहाँ पे आने पे आने में बहुत मुश्किल लग जाता है। फिर भी यहाँ पे यहाँ पे सफाई करा के राजस्थान के निवासी मौनी बाबा के नाम से यहीं पे तपस्या कर रहे हैं।
वो मौन थे, इसलिए उनसे किसी प्रकार की बात तो संभव नहीं हो सकी, लेकिन उस संत के साथ मौजूद उनके शिष्य गणेश दास ने बताया कि ये महाराजा राजस्थान के रहने वाले हैं और इन्हें स्वप्न में इस बात का एहसास हुआ कि नैमिषारण्य में अयोध्या के पास वटवृक्ष पर हनुमान जी साक्षात दर्शन देते हैं, इसीलिए वो इस स्थान पर आए हैं और यहाँ तप कर रहे हैं। कुल मिलाकर अद्भुत और विलक्षण है ये स्थान। कहते हैं कि इस वटवृक्ष के नीचे हनुमान जी आज भी साक्षात मौजूद हैं और अगर कोई अपनी मनोकामना लेकर के आता है तो हनुमान जी उसकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। आश्चर्य का विषय यह है कि दर्शन देने के बाद एक बार फिर हनुमान जी इसी वट वृक्ष में समा गए हैं, लेकिन उनकी चमत्कार आज भी हो रहे हैं। देखते रहिए PREM SANATAN TV। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें, जिससे हमारा हर प्रोग्राम आप तक पहुंचता रहे।